कुछ दिन पहले मेरे यहाँ इतनी अच्छी धूप निकलने लगी कि मुझे लगा कि चलो भाई सर्दी ने बाय बाय कर दी है, बट पता नहीं क्या हो गया, फिर से इतना कोहरा, इतनी ठंड पड़ने लगी कि सभी लोग हैरान रह गए कि यार ये सर्दी तो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। तो ऐसी सर्दी में भाई घर से बाहर निकलने का तो बिल्कुल मन नहीं करता, ऐसा लगता है घर पर ही कुछ अच्छा अच्छा मिल जाए। तो बच्चों की डिमांड पर मैं बनाने जा रही हूँ sambhar और dosa. तो सबसे पहले तो हमने यहाँ पे sambhar की प्रिपरेशन कर ली है। मैंने ढेर सारी सब्जियाँ ले ली हैं। मैं क्या-क्या डालती हूँ sambhar में, चलिए बताती हूँ। मैं डालती हूँ गोभी, लौकी, आलू, बैगन, गाजर, मटर। ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें बैगन डालें, बट जो जो मैं डालती हूँ सो मैंने बता दिया आपको। जैसे जो इस जो सब्जी पसंद ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं, बट मेरा मानना है कि sambhar में सभी सब्जियाँ मिक्स कर देनी चाहिए, टेस्ट भी अच्छा आ जाता है और हेल्दी भी बन जाता है। और पूरे परिवार के लिए sambhar बनाया है तो मैंने तीन चम्मच भर करके sambhar मसाला, थोड़ा सा घर का धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर, थोड़े सा लाल मिर्च पाउडर, सभी को मिला करके पानी डाल करके इसका घोल तैयार कर लिया। अब हमें चाहिए होगी इमली। भाई sambhar में इमली का होना बहुत ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, मेरे पास गुठली वाली इमली थी, मतलब बिना गुठली की नहीं थी, तो मैंने उसको भिगो करके रख दिया था पाँच मिनट के लिए, ताकि ये पानी में फूल जाएगी अच्छे से और इसका जो पल्प है वो आराम से निकल जाएगा। अब यहाँ पर एक pressure cooker में आधा चम्मच मैंने देसी घी डाला। इस ट्रिक से आप ज़रूर sambhar बना के देखिएगा, इतना स्वादिष्ट बनेगा कि खाते ही रह जाएंगे। तो बस आधा चम्मच के करीब देसी घी डाला और अच्छे से सब्जियों को डाल करके घी में बढ़िया दो मिनट के लिए भून लिया। इस तरह से जब हम घी के साथ सब्जियों को भूनते हैं ना, तो sambhar का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब साथ में हमने आधा कप तुअर की दाल ले ली थी, वैसे हमारे यहाँ अरहर की दाल बोलते हैं, तो अरहर की दाल को हमने धो लिया था। अब जो हमने sambhar का मसाला का पेस्ट बना के रखा था ना, उसमें से एक चम्मच मसाले को हम इसी स्टेज पर sambhar के साथ ही डाल देंगे। इससे क्या होता है कि थोड़ा सा मसाले के साथ जब सब्जियां पकती हैं ना, तो अंदर तक मसाला एब्जॉर्ब हो जाता है, तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। बहुत छोटी सी टिप है लेकिन है बहुत काम की। एक बार ये ट्रिक ज़रूर फॉलो करना, फिर देखिएगा कितना अच्छा आपको sambhar लगेगा। फिर मसाले के साथ सब्जियों को दो मिनट के लिए और भूनना है। फिर इसमें डालना है पानी। पानी इतना डालना है कि सब्जियां आराम से डूब जाएं, थोड़ा सा ऊपर रहे पानी। स्वादानुसार इसमें हम नमक डाल देंगे और नमक को भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स मेरी आपसे प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगे तो नीचे एक लाइक का बटन दिया गया उसे ज़रूर दबा दीजिएगा। अच्छी ना लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। अब हम इसमें कम से कम तीन से चार सीटियाँ दिलाएंगे।
और जैसे ही तीन से चार सीटियाँ आ जाएंगी तो गैस को बंद कर देते हैं और बस कुकर को रख देते हैं साइड में। थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे कि इसका प्रेशर निकल जाए। और मेरे हाथ बिल्कुल ठिठुर गए थे तो भाप से भी मैं तापी तापी करने लगी। जब तक यहाँ पर प्रेशर निकल रहा है तो मैंने सोचा चलो dosa के लिए आलू बना लेती हूँ। तो मैं आपको ना बिल्कुल रेस्टोरेंट हो, होटल वाला जो आलू होता है ना dosa का, वही बनाना बताऊँगी। तो एक पैन में हमने तेल डाला, इसमें डालेंगे जीरा, साथ में अदरक और हरी मिर्च। करी पत्ता डालना है, मेरे पास ताज़ी करी पत्ता रहती नहीं है तो मैं सूखे से काम चला लेती हूँ। और दो हमने यहाँ पे साबुत धनिया डाली है। बस मैं एक चीज़ स्किप कर देती हूँ, मुझे वो बिल्कुल पसंद नहीं है, वो है चना दाल। जो साउथ वाले होते हैं ना वो चना दाल भी डालते हैं, बट मुझे अच्छी नहीं लगती है तो मैं स्किप कर रही हूँ, आप चाहे तो डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, और याद रखिए इसमें ना तो धनिया पाउडर जाता है और ना ही इसमें गरम मसाला जाता है, सिर्फ हल्दी और लाल मिर्च जाती है। अब आलूओं को हमें अच्छे से मिक्स करना है और अभी यहाँ पे मैंने चीज़ नहीं डाली है, वो है नमक। तो यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देते और नमक डालने के बाद अच्छे से नमक को भी मिक्स करेंगे और आलू को लगभग दो मिनट के लिए बढ़िया से कलहारेंगे। तो यहाँ पर जो आलू है वो बहुत अच्छे से कलर चुका है, आप देख सकते हैं बढ़िया इसका कलर भी आ गया है और बहुत ही बढ़िया तरह से कलर गया है। तो आखिरी में इसमें मिलाएंगे बारीक कटा हुआ प्याज और टमाटर। मैं इसी में मिला रही हूँ फिलिंग में, आप चाहे तो जब dosa में फिलिंग आलू की फैलाएं तो ऊपर से भी टमाटर प्याज डाल सकते हैं। साथ ही में मैंने धनिया पत्ती डाल दी है और अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। और लीजिए हमारी dosa की बहुत ही मज़ेदार सी फिलिंग बनके तैयार है। ये फिलिंग बिल्कुल ओरिजिनल फिलिंग है जो कि साउथ के dosa में पड़ती है, बिल्कुल ऐसे ही ये फिलिंग बनाई जाती है। तो चलिए dosa की फिलिंग भी हमारी तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और जल्दी से बता देती हूँ। ये है मेरे पास डो, dosa का बैटर जिसमें पूरा फर्मेंटेशन हो चुका है। इसको मैंने कैसे बनाया था मैं झटपट से आपको बना करके दिखा देती हूँ। अगर इससे पहले आपने मेरी इडली की रेसिपी देखी होगी तो उसमें मैंने बताया था, बट नहीं देखी है तो मैं शॉर्टली आपको यहाँ पर कवर कर देती हूँ, क्योंकि इडली के लिए ही मैंने बैटर बनाया था, ज़्यादा बना दिया था। आधे बैटर का मुझे dosa बनाना था और आधे बैटर की इडली बनानी थी। तो इसके लिए क्या किया, तीन कप, मतलब तीन कप या कोई भी बर्तन ले लेना, तीन कप चावल और एक कप उड़द दाल, इतना रेशियो रखना है। आप होल उड़द भी ले सकते हैं। दोनों को अच्छे से पहले तो धो लेना है और भिगो करके रात भर के लिए छोड़ देना है। कम से कम आठ से दस घंटे के लिए तो पक्का है कि इनको फूलने के लिए छोड़ देना है। कम छोड़ेंगे तो चावल अच्छे से पिसेगा नहीं, दरदरा बना रहेगा। चावल यहाँ पर मोटा वाला लीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट आएगा। अब इन चावलों को मिक्सी के जार में डालना है, बिल्कुल ज़रा सा पानी डालना है और कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से पीसना है। थोड़ी ज़्यादा देर के लिए पीसना है, इससे काफ़ी अच्छा पेस्ट बनता है, इसका फर्मेंटेशन अच्छा हो जाता है, बारीक पिस जाता है ये। ये देखिए एकदम स्मूथ हो जाएगा, दरदरा नहीं रहेगा। तो इसको एक pressure cooker में निकाल लेना है।
और फिर इसी जार में डालनी है उड़द की दाल। इसमें भी बिल्कुल ज़रा सा पानी डाल करके स्मूथ एकदम चिकना पीस लेना है। दोनों को अलग अलग पीसना है, साथ में नहीं पीसना है, क्योंकि दोनों का पीसने का टाइमिंग थोड़ा सा अलग अलग होता है। अच्छे से कुकर में ही हम मिक्स कर लेंगे और ढक्कन बंद करके इसको किसी गर्म जगह पर या तो इन्वर्टर के ऊपर रख दीजिए या आटा की टंकी पर रख दीजिए। मेरे पास वो क्लिप डिलीट हो गई है, वरना मैं आपको रख के भी दिखा देती, बट आपको मैंने बता दिया कि आप ये कर दीजिएगा। तो एक रात में और एक दिन में यानी 24 घंटे में सर्दियों में ही बहुत अच्छा खमीर उठ जाएगा। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर dosa का बैटर तैयार किया था। यहाँ पर sambhar देखिए जो है पक चुका है, लेकिन सब्जियाँ बहुत खड़ी खड़ी हैं, तो इनको क्या करेंगे, एक हम मथानी से हल्का सा मथ देंगे। इस तरह की हाथ वाली मथानी ना हो, इलेक्ट्रिक ब्लेंडर हो तो हल्का सा उसको पुश कर दीजिएगा, ज़्यादा मत करना, क्योंकि sambhar में थोड़ी बहुत खड़ी खड़ी सब्जियाँ ना हो ना तो मज़ा नहीं आता है। ठीक है, तो एकदम बारीक मत करना। अब एक कढ़ाई में डालेंगे तेल, इसमें डालेंगे जीरा, राई और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे लहसुन और अदरक। दो सूखी लाल मिर्चें डाल देंगे और इनको ना लाइट गोल्डन होने तक अच्छे से भूनेंगे। अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हम लाइट गोल्डन होने तक भूनेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स मेरी आपसे फिर से रिक्वेस्ट है, अगर आपको आज की ये dosa Sambhar की रेसिपी अच्छी लगे तो नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे ज़रूर दबा दीजिएगा। इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अपना एक प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, अच्छे से मसाले को भूनेंगे जब तक कि बढ़िया इसका कलर चेंज नहीं हो जाता और बढ़िया सी इससे खुशबू नहीं आने लगती। sambhar मसाला होने की वजह से इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे कटे हुए टमाटर और टमाटर को भी बढ़िया से हम मिक्स करते हुए मसाले को भूनेंगे। लगभग दो मिनट बाद जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे तो इनको थोड़ा सा करछली से दबा देंगे ताकि अच्छे से मैशअप हो जाएं। और इसके बाद अब हम इसमें डाल देते हैं sambhar. Sambhar को हम अच्छे से करेंगे मिक्स और कम से कम इसको तीन से चार मिनट के लिए बढ़िया से खुले में ही पकने देंगे। ढकने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस खुले में ही पकने दीजिए। और दो तीन मिनट बाद जब sambhar अच्छे से पकने लगेगा तब इसके आखिरी में, बिल्कुल एंडिंग में हम मिलाएंगे इमली का जूस। इसे बिल्कुल आखिरी में ही मिलाना है। तो मैंने मतलब छिलके समेत सब कुछ था ना इसमें, रेशे वगैरह, तो इसलिए मैं इसको छन्नी में छान करके ले रही हूँ। और अगर आप बिना गुठली के इमली का सिर्फ पल्प लेते हैं तो आप उसको डायरेक्टली ऐसे ही डाल सकते हैं। तो अभी इसमें काफ़ी सारा पल्प है तो मैंने इसको फिर से अगेन पानी डाल करके एक बार मैश किया और इस तरीके से इसका सारा जूस निकाल लिया। तो अभी भी इमली में काफ़ी खटाई है, आप चाहे तो किसी अदर सब्जी में इनको डाल करके यूज़ कर सकते हैं। और फाइनली हमारा जो sambhar है बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा sambhar बनता है। तो sambhar को रखते हैं साइड में और यहाँ पर बनाते हैं dosa. तो लोहे के तवे पर dosa कैसे बनाना है उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। एक कटोरी में आधा कप लेना है पानी और इसमें डालना है एक चम्मच तेल। ठीक है, पानी और तेल को अच्छे से मिक्स करना है। फिर एक कॉटन का सूखा कपड़ा ले लेना है। आप चाहे तो कॉटन भी ले सकते हैं, मतलब जो रुई होती है ना वो भी ले सकते हैं। तो बस इस कपड़े को इस पानी और तेल के मिश्रण में डुबोना है और एक बार तवे पर लगा देना है। इससे क्या होगा कि पानी की वजह से इसकी जो हीट है वो मेंटेन रहेगी और तेल की वजह से ये जो लोहे का तवा है वो नॉन स्टिक बनेगा, मतलब इसमें dosa चिपकेगा नहीं। तो बस इतना करने के बाद अब हम क्या करेंगे, dosa को फैलाएंगे। तो एक चम्मच बैटर सेंटर से डालेंगे, गोल गोल घुमाते हुए इसको फैलाएंगे और बस हल्का सा ऊपर तेल लगा देंगे। तेल चाहे आप चम्मच से भी इस तरह से डाल सकते हैं, ब्रश की मदद से भी इसको फैला सकते हैं। और गैस की फ्लेम हाई कर देंगे। जैसे ही dosa में ब्राउन ब्राउन स्पॉट दिखने लगे तो इसको एक करछली की मदद से हम निकाल लेंगे। तो ये हमारा पहला dosa बनके तैयार हो गया है, जो कि बिल्कुल चिपका नहीं है। और अगर पहला हल्का फुल्का चिपकता भी है तो दूसरे dosa या तीसरे dosa से आपके एकदम परफेक्ट dosa बनने लगेंगे। ये देखिए हल्का सा क्रैक आ गया ना, वो इसलिए आया क्योंकि ये फर्स्ट dosa था। और देख सकते हैं कितना बढ़िया क्रिस्पी dosa बनके तैयार हो गया है। तो अभी मैं इसको साइड में रखती हूँ, अभी मैं तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है। तो इसको मैंने बिल्कुल प्लेन इसीलिए बनाया है क्योंकि मुझे इसको तोड़ना भी है। अब ये जो पानी था ना, जो हमने तेल का और पानी तैयार किया था, इसको थोड़ा सा हम छिड़केंगे और कपड़े की मदद से अच्छे से रब कर देंगे। मैंने थोड़ा सा ज़्यादा पानी इसलिए लिया है क्योंकि तवा तो गर्म था, ऊपर से थोड़ा सा बैटर चिपका हुआ था, वरना आप सिर्फ सिंपल से कपड़े से ही इसको रगड़ दीजिए तवे पर तो काम चल जाएगा। ठीक है, फिर से हम बैटर को लेंगे, फिर से हम इस तरह से फैलाएंगे। तो ये ट्रिक बहुत अच्छी है फ्रेंड्स, अगर आपको लोहे के तवे पर dosa बनाना है तो हमेशा पानी और तेल को मिला करके यूज़ कर सकते हैं। अब मैं आपको dosa का क्रिस्प दिखाती हूँ। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितना क्रिस्पी dosa बनके तैयार हुआ है। यहाँ पर दूसरा dosa भी हमारा हल्का सा सिका, ऊपर की तरफ हम हल्का सा ऑयल लगाएंगे। अब हम इसमें फिलिंग तैयार जो हमने करी थी ना उसको लगाएंगे। तो ये रही हमारी आलू की फिलिंग dosa वाली। ऊपर से मैं थोड़ा सा पनीर यहाँ पर डाल रही हूँ, तो आज मुझे ग्रेटर नहीं मिल रहा था तो मैंने ऐसी तोड़ तोड़ के डाल दिया। और अब क्या करेंगे, इसको ना हम इस तरह से किनारे से अलग करेंगे। तो यहाँ पर धार वाला स्पैचुला ले लेंगे, तो एक तो ये अपने आप ही छोड़ देगा जगह को। ये देखिए कितना क्रिस्पी और करारा dosa बनके तैयार हो रहा है। एक्चुअली में ना मेरी पूरी फैमिली बैठी हुई है खाने को, तो मैं यहाँ पर dosa पुजा ही नहीं पा रही हूँ। जैसे ही बनता है कोई ना कोई ले जाता है। खैर मैं यहाँ पर बहुत स्पीड से बना रही हूँ और देखिए वही ट्रिक मैंने अपनाई है। बस कपड़े को डुबोया है पानी और तेल वाले मिश्रण में और इसको तवे पर अच्छे से फैला दिया। तो इससे तवे का टेम्परेचर हमारा मेंटेन हो गया और dosa भी हमारा चिपक नहीं रहा है। तो इसी तरीके से हम तीसरा dosa भी आपको बना करके दिखाएंगे। बिल्कुल सेम फैलाना है, गैस की फ्लेम जब फैलाने के बाद हाई कर देनी है, फिर उसमें ऑयल लगाना है और सिकने के लिए छोड़ देना है जब तक कि dosa में ब्राउन से स्पॉट ना दिखने लगे। ये है हमारी नारियल की चटनी। इसकी रेसिपी मैंने इडली की रेसिपी के साथ शेयर कर दी थी, आपने वो वीडियो ना देखा हो तो आप मेरी चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। परफेक्ट सॉफ्ट रुई जैसी इडली कैसे बनाए उसमें मैंने बताया है।
तो ये रहा हमारा तीसरा dosa भी। तो इस ट्रिक से आप कितने भी dosa बना के तैयार कर सकते हैं। तो अभी तक मैंने यहाँ पर लगभग दस बारह dosa तो बना ही दिए हैं, लेकिन आपको तीन ही बना के दिखाए हैं। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितना आसान है घर पर ही dosa बनाना। dosa sambhar ज़रूर बनाइएगा, बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है। बाहर एक एक dosa सौ सौ रुपये के मिलते हैं, घर पर सौ रुपये में आप पूरी फैमिली के लिए dosa बना सकते हैं और उन्हें खिला सकते हैं। तो I hope आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोज़ के साथ।